आपका फिर से एक बार स्वागत है मेरे इस चैनल पे तो दोस्तो सबसे पहली बात वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ चीज़े बताऊंगा तो मैंने सबसे पहले 1000 सबस्क्राइबर कंपलेट कर लिये आपका बहुत बहुत शुक्रिया दिल से मैं आपका क्योंकि मैंने मेरे चैनल पर देड़ साल मेहनत की है और करीब 400 से ज्यादा वीडियो हो चुकिया और अब जाके 1000 सबस्क्राइबर हुए है तो प्लीज मुझे बहुत ज़ादा सपोट करना आपकी बहुत जरूरत है मुझे साथ में आज की इस वीडियो में मैं आपको बता 8 Megapixel का में सेंसर मिलेगा साथ में आपको बड़ा डिस्प्ले मिलने वाला है इसके अलावा इसमें आपको 730G का सिपसेट मिलेगा और कहीं सारी चीजे मिलेगी तो आज की स्वीडियो में मैं इसी स्मार्टफोन के बारे में आपको पूरे स्पैसिफिकेशन बताऊंगा इ इंडियन प्राइसिंग के भी बारे में हम बात करेंगे और आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बैल आइकन है उसको प्रेस करके और नोटिफिकेशन ओन करना ताकि आपको मेरे चनल पर ऐसे आमेजिंग वीडियो मिलत इसके अलावा इसमें आपको कव डिस्पे मिलेगा यह भी कनफर्म दो चुका है साथ में इसमें आपको सामने की तरफ एक वाटर रॉप नौच मिलेगी इसके अलावा आपको यहाँ पर इन डिस्प्रेश फिंगरफ्रिंट स्कैनर भी मिलने वाला है डिजैन की बात करते ह तो पिछे की तरफ आपको ग्लॉशी ग्रिडेंट फिनिश डिजैन मिलेगा साथ में आपको कई सारे कलर वेरियंट मिलेंगे इसके अलावा सामने और पिछे की तरफ आपको गोरिला ग्लास की प्रोडेक्शन मिलेगी तो डिजैन और डिस्प्ली के मामले में बहुत ही 8128 और 8256 GB साथ में जो प्रोसेसर है वो क्लॉक्ट है 2.2 GHz यानि कि आप जो है इसमें गेमिंग काफी अच्छी तरीके से कर पाएंगे अभी सबसे में चीस की बात करते हैं कैमेरा इसमें आपको पांच कैमेरा मिलने वाले जी हां आपने सही सुना पैंटा कैमेरा के साथ मे प्रजेट में होने वाला है साथ में इसमें जो में सेंसर होगा वह गा 108 मेपिक्सल का तो जैसे आप इमेजिस देख सकते हैं काफी क्लियर इमेजिस आ रहे हैं साथ में आपको यहां पर 5 एक्स ऑप्टिकल जूम मिलेगा और 10 एक्स हाइब्रिड जूम मिलेगा और बाकी की सेंसर जो है जैसे आप देख सकते काफी कमल के होने वाले हैं अल्ट्रा वाइड मिलेंगे आपको साथ में मेक्रो लेंस होगा इसके अलवा दैप सेंसर होगा टेली फोटो भी होगा तो काफी अच्छा होने वाला है साथ में सेल्फी की बात करते हैं यहां पर आपको 32 मेप पिक्सल की सेलफी मिलेगी अभी बात करते हैं बैटरी और अपरेटिंग सिस्टम की तो इसमें आपको 4000 इमेज की बैटरी मिलेगी टाइप सी पोड के भी साथ में आने वाला और फास्टर जिंका भी सपोर्ट आपको मिलेगा और यह स्माटफोन चलेगा एंड्रोइड 10 पर और इसमें आपको MIUI 11 देखने को मिलेगा तो ओवरल देखा जाए तो काफी कमल का स्माटफोन होने वाला है बजट में आपको देखने को मिलेगा और अभी बात करेंगे इंडिया लांच डेट की और प्रैसिंग की तो जैसे नौमेंबर पाच को चाइना में लांच होने व वाला होगा तो काफी कमल के स्पेशिफिकेशन के साथ में आना है वाला है पैन्टा केमेरा होगा 108 में सेंसर होगा 730 जीवाला चिप सेट है बहुत ही बहुत ही अच्छा यह स्माटफोन के बारे में आपके सूश्तिय मुझे मुझे कमेंट करके जरूर बता देना और झाल झाल